किसान भाइयों, नमस्कार। आज हम आपको ऐसी चीज़ें बताने वाले हैं जिससे आपके बच्चों का भविष्य बन सकता है। पहली बात, आपके जो छोटे बच्चे हैं उनको इंग्लिश मीडियम में पढ़ाओ, क्योंकि आगे जाके जो फ्यूचर है वो अगर साइंस लेना है तो आपको बच्चों को इंग्लिश मीडियम बहुत उपयोगी होता है। अगर गलती से भी आप हिंदी या और कोई लैंग्वेज, लोकल लैंग्वेज में अगर पढ़ाते हो तो उनको एलेवन ट्वेल्थ में बहुत ही प्रॉब्लम होता है और जो स्कोर करना है उन, उन्होंने वो कर नहीं सकते। तो मैं कहूँगा आपको कि आपके बच्चों को बचपन से ही इंग्लिश मीडियम में पढ़ाइए। अब उसके बाद जो एलेवन ट्वेल्थ होता है उसमें आप साइंस लीजिए और साइंस में हो सके तो बायोलॉजी रखिए। बायोलॉजी रखने से क्या होता है, आगे जाके मेडिकल और वेटनरी जो फील्ड होती है वो ओपन होती है उन बच्चों के लिए। अगर बायोलॉजी ना रखे तो बच्चे मेडिकल लाइन और वेटनरी लाइन में नहीं आ सकती है। आपको बता दूँ, आज के टाइम में सबसे ज़्यादा जो जॉब है वो वेटनरी प्रोफेशन में है। वेटनरी के सारे के सारे कॉलेज गवर्नमेंट कॉलेज है और सिर्फ एक या दो कॉलेज जैसे पंजाब और राजस्थान में सिर्फ प्राइवेट कॉलेज है और कहीं पर भी प्राइवेट कॉलेज नहीं है। एक आध कॉलेज हो सकता है, लेकिन मैक्सिमम 99% कॉलेज जो है वो गवर्नमेंट के हैं। गवर्नमेंट कॉलेज होने का फ़ायदा ये है कि सैचुरेशन बच्चों की अभी तक इस वेटनरी लाइन में हुई नहीं है। तो आप कैसे एडमिशन ले सकते हो वेटनरी में? तो हर एक स्टेट की अपनी वेटनरी की यूनिवर्सिटी होती है या वो एग्रीकल्चर की यूनिवर्सिटी में मर्ज हो सकती है। तो आप वहाँ पे फॉर्म भरिए और अपने बच्चों का दाखिला वो वेटनरी के लिए बीवीएससी की डिग्री के लिए ले सकते हो। एक all all over India level से अगर आना है तो नीट करके एग्ज़ाम होती है, वहाँ से भी आप वीसीआई कोटे में आ सकते हो। और आपको एक बात बता दूँ, वेटनरी प्रोफेशन ऐसा प्रोफेशन है जिसकी जो फर्स्ट पोस्टिंग होती है वही क्लास वन अफसर की होती है। और क्लास वन अफसर की सैलरी आपको बता दूँ एक लाख रुपए प्रति माह है। ये चीज़ें आपको कोई नहीं बताएगा, ना भाई भाई का दुश्मन है यहाँ पे, कोई नहीं, ना नेबर बताएंगे ना रिलेटिव बताएंगे, क्योंकि आज के दौर में कोई किसी का अच्छा नहीं जा चाहता है। लेकिन आपको ये बता दूँ इस यूट्यूब चैनल के माध्यम से कि आपको अगर अपने बच्चों का फ्यूचर अगर बनाना है तो वेटनरी प्रोफेशन बहुत ही अच्छा होता है। इस प्रोफेशन में गवर्नमेंट जॉब है। क्या कौन सी कौन सी नौकरी लग सकती है आप अगर वेटनरी में आते हो तो? सबसे पहली बात, वेटनरी डॉक्टर बन सकते हो, वो भी क्लास वन अफसर स्टार्टिंग में। और अगर बच्चा अगर आपका वेटनरी के बाद भी मास्टर और अगर पीएचडी करता है तो असिस्टेंट प्रोफेसर, साइंटिस्ट जैसे बड़ी बड़ी पोस्टें ओपन हो जाती है। यही नहीं, वो खुद का प्राइवेट क्लिनिक खोल सकता है। और जो आर्मी है, आर्मी का जो आरवीसी होता है, वहाँ पर भी उसको जॉब लग सकती है। आईटीबीपी में वो कमांडो बन के जा सकता है। यही नहीं तो प्राइवेट, तमाम प्राइवेट कंपनियाँ वेटनरी डॉक्टर्स को उठाती है। आज तक वेटनरी कोई भी खाली घर पे नहीं बैठा है, हर किसी को काम है और मैक्सिमम 99 परसेंट लोगों को आज एक गवर्नमेंट की जॉब है। तो मैं यही कहूँगा, आपके बच्चों का अगर भविष्य है तो वेटनरी प्रोफेशन में ही है और ये ऐसा है जहाँ पे गवर्नमेंट जॉब है।